नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आज आपका अपने himjobsalert यूट्यूब चैनल पर। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जेबीटी-बीएड मामला जो हाई कोर्ट में चल रहा है उसके ऊपर यहाँ पे डिटेल में जो अपडेट आई है उसके बारे में बताते हैं। लेकिन छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना और सब्सक्राइब भी कर लेना। चैनल को पहली बार विजिट कर ले हैं तो मुझे मोटिवेशन मिलता है दोस्तों। मैं ऐसी गवर्नमेंट जॉब, प्राइवेट जॉब्स और एजुकेशन न्यूज़ प्रोवाइड करवाता हूँ हिमाचल की, तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए डिटेल में वीडियो शुरू करते हैं फ्रेंड्स। तो हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट में बीएड डिग्री धारकों को जेबीटी टेट के लिए योग्य करने के मामले में सुनवाई नहीं हो पाई है। न्यायाधीश त्रिलोक सिंह चौहान जी ने और न्यायाधीश वीरेंद्र सिंह जी की खंडपीठ ने दोनों पक्षों को कानूनी प्रक्रिया से दस्तावेज पूरे करने के आदेश दिए हैं। अदालत ने मामले की आगामी सुनवाई दो जनवरी दो हज़ार तेईस को निर्धारित की है। हाई कोर्ट ने बीएड डिग्री धारकों को जेबीटी टेट के लिए योग्य करने पर रोक लगाई है। याचिकाकर्ताओं ने हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड की पाँच नवंबर को जारी अधिसूचना को चुनौती दी है। इसमें बीएड डिग्री धारकों को जेबीटी टेट के लिए योग्य किया गया था। आरोप लगाया गया है कि बोर्ड ने निदेशक प्राथमिक शिक्षा की ओर से चार नवंबर को जारी निर्देशों के आधार पर यह निर्णय लिया है। दलील की गई है कि एनसीटीई की जिस अधिसूचना के तहत बीएड डिग्री धारकों जेबीटी टेट के लिए योग्य किया गया है, उसे राजस्थान हाई कोर्ट रद्द कर चुका है। हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट में भी पुनर्विचार याचिका लंबित है। एनसीटीई की यहाँ पे जो 28 जून 2018 की अधिसूचना की वैधता सर्वोच्च अदालत में लंबित है। ऐसे में बीएड धारकों को जेबीटी टेट के लिए योग्य करने का निर्णय सरकार जो है गलत है। 26 नवंबर 2021 को हाई कोर्ट में जेबीटी भर्ती मामलों पर फैसला सुनाते हुए स्पष्ट किया था कि शिक्षकों की भर्ती के लिए एनसीटीई के नियम प्रारंभिक शिक्षा विभाग के साथ साथ अधीनस्थ कर्मचारी चयन आयोग पर भी लागू होते हैं। अदालत ने आदेश दिए थे कि एनसीटीई की अट्ठाईस जून 2018 को जारी अधिसूचना के अनुसार जेबीटी पदों की भर्ती के लिए नियमों में जरूरी संशोधन किया जाए। अदालत के इस फैसले से जेबीटी पदों के लिए बीएड डिग्री धारक भी पात्र हो गए थे। बाद में हाईकोर्ट ने राज्य सरकार की ओर से दायर पुनर्विचार याचिका में पारित आदेशों के अनुसार इस फैसले पर रोक लगा दी थी। इस रोक के बाद बीएड डिग्री धारक फिर से इन पदों के लिए अयोग्य हो गए थे। तो दोस्तों, जैसे ही अगली कोई नोटिफिकेशन आती है तो हमारे इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप तक इन्फॉर्मेशन जरूर प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो बेल आइकन दबाकर ऑल के ऊपर भी जरूर क्लिक करना, नोटिफिकेशन अपने आप आपके पास टाइम से पहुंच जाएगी। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद ही आएगा। कोई त्रुटि होगी हो क्षमा करना दोस्तों। मिलते हैं इसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल। थैंक यू दोस्तों।